हेलो एवरीवन, आज हम लोग करेंगे लेसन 20 मैं जीती के short question and answers. सबसे पहला क्वेश्चन, अनुराधा के पिताजी का तबादला कहाँ हुआ था? Answer Jabalpur. Question number two, वह नए स्कूल में जाने से क्यों हिचक रही थी? आंसर, वह नए स्कूल में जाने से इसलिए हिचक रही थी क्योंकि उसकी वहाँ कोई सहेली नहीं थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, अनुराधा की शारीरिक अवस्था कैसी थी? आंसर, अनुराधा लंगड़ाती थी। क्वेश्चन नंबर फोर, माँ ने अनुराधा का हौसला बढ़ाने के लिए क्या कहा? आंसर, माँ ने अनुराधा को कहा कि वह एक बहादुर लड़की है और उन्हें विश्वास है कि उसकी सहपाठी ने उसकी कठिनाई को ज़रूर समझेंगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अनु को क्या बुरा लगता था? आंसर, जब कोई अनु का मजाक उड़ाता था तो उसे बुरा लगता था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अन्नू की माँ ने अन्नू को स्कूल जाते समय क्या दिया? काजू की बर्फी। क्वेश्चन नंबर सेवन, अन्नू को स्कूल में कक्षा में कहाँ बिठाया गया? आंसर, अन्नू को कक्षा में पहली पंक्ति में माला के पास बिठाया गया। क्वेश्चन नंबर एट, माला कैसी थी? माला सुंदर थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, माला का व्यवहार अन्नू के संग कैसा था? आंसर, माला ने अन्नू के संग अच्छा व्यवहार नहीं किया, उसने अन्नू की उपेक्षा की। यानी कि जब अन्नू माला से बात करने की उसने कोशिश की तो माला ने उसको ठीक से जवाब नहीं दिया। क्वेश्चन नंबर टेन, पहले दिन स्कूल से घर लौटकर अन्नू ने वापस स्कूल जाने को क्यों मना किया? अन्नू ने वापस स्कूल जाने को इसलिए मना किया क्योंकि लड़कियां उसे बोलती भी नहीं थी और कुछ बच्चे उसे देखकर हंस भी रहे थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, माँ ने अनु को इस पर क्या सलाह दी कि जब अनु स्कूल नहीं जाना चाह रही थी वापस, तब माँ ने उसे क्या सलाह दी? आंसर, माँ ने कहा कि अनु उन बच्चों को कुछ दिन और मौका दे, अपना काम अच्छी तरह से करे और सबसे अच्छा और मित्रतापूर्ण व्यवहार रखे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अगले दिन अनु के साथ स्कूल में क्या हुआ? आंसर, अगले दिन अन्नू को किसी ने देखकर हंसा नहीं, पर जब माला माला बैडमिंटन बैडमिंटन खेलने जा रही थी तब उसने अन्नू को बड़ी रुखाई के संग अपने संग ले जाने से मना कर दिया। यानी कि एटलीस्ट किसी ने अन्नू को देख के हंसा नहीं, लेकिन जब अन्नू ने माला से दोस्ती करनी चाहिए तो माला ने दोस्ती भी नहीं की और उसको अपने संग बैडमिंटन भी खेलने के लिए नहीं लेके गई।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जब कोई अन्नू के संग बैडमिंटन खेलने को राजी नहीं हुआ तो आखिरी के दो घंटे अन्नू ने क्या करने का तय किया? आंसर, तैराकी। अन्नू को तैराकी आती थी और वह इसे अकेले भी कर सकती थी, इसलिए उसकी माँ ने सुझाव दिया कि वह आखिरी के दो घंटे तैराकी कर लिया करे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जब अन्नू अगले दिन तैराकी करने गई तब तरन ताल पर अन्नू ने क्या देखा? तरन ताल यानी कि स्विमिंग पूल। तो अन्नू ने क्या देखा? अन्नू ने किसी लड़की को डूबते हुए देखा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किसी लड़की को डूबता देख अन्नू ने क्या किया? किसी लड़की को डूबता देख अन्नू चारों ओर देख कर चिल्लाई, पर वहाँ कोई नहीं था, इसलिए उसे बचाने के लिए वह स्वयं पानी में कूद पड़ी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अन्नू ने डूबती हुई लड़की को कैसे बचाया? आंसर, अन्नू जब ताल में कूद कर उसे बचाने गई तो वह पानी में नीचे चली गई थी। अन्नू उसकी तरफ बढ़ी और उसके बाल पकड़ लिए। यहाँ पे बाल होगा ब को वाला बाल यानी हेयर्स, पर उसके बाल छोटे थे इसलिए उसके हाथों से निकल गए और वह गायब हो गई। अन्नू ने डूब डुबकी मारी तथा हाथ बढ़ाकर उसकी कमीज पकड़ ली और उसे लड़की ने अन्नू का और उस लड़की ने अन्नू का हाथ पकड़ लिया। अन्नू को महसूस हुआ कि जैसे उसे कोई नीचे खींच रहा है। अन्नू फिर मदद के लिए चिल्लाई और पूरा जोर लगाकर टांगे अप, सॉरी लगाकर अपनी टांगे मारने लगी, पर उस लड़की की कमीज उसके हाथों से फिसल गई और उसी और उसकी पकड़ भी ढीली हो गई। वह बहती हुई दूर जाने लगी। अन्नू ने तैर कर उसका पीछा किया, फिर उसके बाल पकड़ लिए और किनारे की ओर खींचने लगी। फिल्टर करने वाले पाइप के पास पहुंचकर अन्नू ने अपने खाली हाथ से उसे पकड़ लिया और डूबती हुई लड़की को खींचकर दीवार के साथ लगा दिया और फिर मदद के लिए चिल्लाने लगी। इतने में दो लड़कियां भागकर आई और उस लड़की को खींचकर बाहर निकाल लिया। पहले एक्चुअली माला भागकर आई थी, उसने निकालने की कोशिश की उस लड़की को, पर क्योंकि वो लड़की भारी थी तो माला से अकेले वह खींच के निकाली नहीं गई। फिर उसने आवाज़ दे के अपनी फ्रेंड नीला को बुलाया, फिर उन दोनों ने मिलकर उस लड़की को बाहर निकाला। डूबने वाली लड़की कौन थी? आंसर, डूबने वाली लड़की माला की बहन कला थी।
क्वेश्चन नंबर एटीन, डॉक्टर को किसने बुलाया? आंसर, नीला ने, जो कि माला की फ्रेंड थी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, माला ने क्या सोचा? आंसर, माला ने सोचा कि अन्नू ने ही उसकी बहन कला को धक्का दिया है। तो पहले जब माला को पता नहीं था तो उल्टा उसने सोचा कि अन्नू ने ही उसकी बहन कला को स्विमिंग पूल में धक्का दिया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सच्चाई का किस तरह पता लगा? आंसर, जब कला होश में आई तो उसने अपनी कमज़ोर आवाज़ में प्रिंसिपल को बताया कि अन्नू ने ही उसकी जान बचाई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आखिर में क्या अन्नू और माला की दोस्ती हुई? हाँ, आखिर में जब माला को सच्चाई का पता चला तब अन्नू और माला की दोस्ती हो गई। तो बच्चों, ये कहानी में हमने क्या देखा था कि अन्नू जबलपुर में नई नई आई थी और नई नई वो स्कूल में एडमिशन ली थी और ये जो अन्नू थी वो लंगड़ाती भी थी, तो इसीलिए उसे थोड़ा स्कूल जाने में हिचक हो रहा था कि सब उस पर हंसेंगे, और वैसा ही हुआ। कुछ बच्चों कुछ बच्चे उस पर हंसे भी और किसी ने उससे दोस्ती भी नहीं की। उसकी जो क्लास टीचर थी उसे फर्स्ट बेंच पे बिठा देती है और वो माला के संग बैठती है। माला देखने में सुंदर थी लेकिन उसने अन्नू से दोस्ती नहीं की। उसके संग उसने अपने संग अन्नू को बैडमिंटन भी खेलने के लिए उसे नहीं ले गई। तो फिर उसकी माँ ने सुझाव दिया अन्नू को कि ऐसा करो, तुम तैराकी कर लिया करो लास्ट के दो घंटे। तो अन्नू ऐसा ही करती है। तो पहले दिन ही वो तैराकी करने जाती तो देखती कोई डूब रहा है। वो बड़ी मुश्किल से उस लड़की को बचाती है क्योंकि आसपास कोई नहीं होता। तो फिर भी अन्नू बार बार शोर मचाती है तो बड़ी मुश्किल से उसे बचाती है। जिस तरह जिस तरह उसे किनारे तक लेके आती है और किनारे तक लाने के बाद इतने में माला नाम की वही लड़की जो कि अन्नू के संग बैठी थी और उसे ठीक से व्यवहार भी नहीं कर रही थी, इतने में वो आ जाती है। तो वो और एक लड़की नीला मिलके, वो तीनों मिलके उस लड़की को स्विमिंग पूल से बाहर निकालते हैं। तब माला देखती कि ये तो उसी की बहन कला है। तो माला सोचती है अन्नू ने ही कला को ढकेला है और अन्नू को ये बात उसकी अच्छी नहीं लगती है। फिर जब माला को, सॉरी नॉट माला, कला को हल्का हल्का होश आता है तो फिर वह सबको बताती है कि अन्नू ने उसको बचाया है। फिर माला और अनुराधा आपस में फ्रेंड्स बन जाते हैं। तो बड़ी स्वीट सी कहानी है। इसमें दिखाया गया है कि आप अगर अच्छे हो, आपको अपने ऊपर आत्मविश्वास है, तो सारी दुनिया भी आपके संग हो जाती है। Thank you very much everyone.